नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूपी टेट के एग्ज़ाम की। दोस्तों, आपका यूपी टेट का एग्ज़ाम 28 नवंबर को लगा हुआ है और ये बहुत ही गोल्डन चांस है आपके लिए। 28 नवंबर के दिन अगर आप अच्छे से पेपर दे लेंगे तो यूपी टेट आप क्वालिफाई कर जाएंगे। कुछ सावधानियां आपको बरतनी है, जिसमें सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो आपको ओ एम आर सीट बहुत ही सावधानी पूर्वक भरनी है, नहीं तो आप ज़िंदगी भर के लिए पछताते रह जाएंगे। ओ एम आर सीट भरने की प्रैक्टिस कर लीजिए अगर आपको भरनी नहीं आती है तो। और इसके लिए मैं आपको एक ओ एम आर सीट का सैंपल दिखा के आपको ओ एम आर सीट भरना बता दूंगा अगले वीडियो में। दूसरी चीज़, पेपर करते समय बिल्कुल नर्वस नहीं होइएगा, क्योंकि ये जो आप पेपर दे रहे हैं यूपी टेट, जहां जैसे ही आप पास होंगे तुरंत आपके लिए करीब इक्यावन हज़ार शिक्षकों की भर्ती आने वाली है। और फर्स्ट टाइम आप यूपी टेट में बैठ रहे हैं, प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए यूपी टेट बहुत ही आवश्यक है। और जैसे ही आप यूपी टेट क्वालिफाई करेंगे आप एलिजिबल हो जाएंगे सुपर टेट के लिए। सुपर टेट पास करने के बाद आप शिक्षक बन सकते हैं, क्योंकि अब इसके बाद वैकेंसी जल्दी आने वाली नहीं है। तो इसको, इस अवसर को बिल्कुल गंवाना नहीं है। बहुत ही सावधानी पूर्वक जो है इस परीक्षा को देना है और इस परीक्षा के माध्यम से ही आपके शिक्षक बनने का सपना साकार होगा। तो जो सावधानियां बरतनी है उसमें सबसे पहले एम आर सीट हो गई, दूसरी चीज़ हो गई आपको नर्वस नहीं होना है, तीसरी चीज़ टाइम पे पहुंचना है, चौथी चीज़ आपको जो प्रश्न आसान लगे सबसे पहले उसको करना है, उसके बाद ही आगे बढ़ना है और कठिन प्रश्नों को जो है बाद में लास्ट में सॉल्व करना है। और कुछ और टिप्स हम आपको बताएंगे कि इस परीक्षा को आखिर कैसे पास किया जाए। यूपी टेट पास करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। साठ पैंसठ आपको स्कोर करना है, पैंसठ जनरल कैटेगरी के लिए और ओबीसी के लिए और बाकी साठ अन्य कैटेगरी के छात्रों के लिए। तो आप इतना स्कोर करने के बाद ही शिक्षक भर्ती में शामिल हो पाएंगे। और जो छात्र डीएलएड किए हुए हैं तो कुछ छात्रों को इस भर्ती परीक्षा में इस बार अवसर मिला है, तो उनके लिए भी गुड न्यूज़ ये है कि जब उनको यूपी टेट में अवसर मिल ही गया है तो वो यूपी टेट क्लियर कर लें और प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल हो। आपकी जो भी क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। यूपी टेट से संबंधित आपकी सभी क्वेरीज का आंसर दिया जाएगा, सबका रिप्लाई दिया जाएगा। परीक्षा को सही से कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट, कुछ नई जानकारी के साथ। बने रहना CP Smart Classes के साथ। धन्यवाद।